Good morning students, welcome you all on digital platform A S P institute. मैं हूं आपकी बायोलॉजी मेंटर मीनाक्षी शर्मा। पिछली क्लास में हमने एफ एस ओ के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बायोकेमिस्ट्री को शुरू करा, जिसे हम बायोमोलिक्यूल्स के नाम से भी जानते हैं। और इस टॉपिक में हमने कुछ बेसिक चीज़ें देखी कि आप बायोमोलिक्यूल्स किन्हें कहते हैं, बायोमोलिक्यूल्स या जैव अणु जो कि हमारे जीवन के लिए क्या है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इनको इनकी आकृति, इनकी साइज़ के आधार पर या फिर इनकी है ना क्रिया के आधार पर कि किस तरीके से काम कर रहे हैं हमारे शरीर में, उसके आधार पर हमने दो भागों में बांटा भी था। एक हमारे पास में सूक्ष्म जैव अणु थे जो कि एकलक के समान होते हैं, जो आपस में जुड़कर बड़े अणुओं को बनाते हैं, यानी बहुलक बनाते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, दीर्घ जैव अणु कहते हैं। और सबसे पहला सूक्ष्म जैव अणु जो हमने लिया था वो हमने लिया था न्यूक्लियोटाइड। तो पिछली क्लास में हमने किसको जाना था, न्यूक्लियोटाइड को। याद कीजिए, न्यूक्लियोटाइड के बारे में हमें पता चला कि न्यूक्लियोटाइड जो है वो एकलक होता है, और किसका एकलक होता है, ये एकलक होता है न्यूक्लिक अम्ल का, जिसे आप अंग्रेजी में क्या बोल सकते हैं, न्यूक्लिक एसिड भी बोल सकते हैं। अब न्यूक्लिक अम्ल आपके पास में कितने तरह के हैं हम सबको पता है, एक तो डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड और एक राइबोज न्यूक्लिक एसिड जिसे आप आरएनए कहते हैं। तो ये दोनों ही प्रकार के न्यूक्लियो न्यूक्लियो न्यूक्लिक अम्ल न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बने हैं। फर्क क्या था हमें यह भी पता चल गया था कि जो डीएनए का न्यूक्लियोटाइड होगा उसमें डीऑक्सीराइबोज शर्करा होगी, जिसके अंदर दूसरे नंबर के कार्बन पर ऑक्सीजन नहीं होगा, तो उस कार्बन पर दोनों तरफ हाइड्रोजन ही जुड़े हुए होंगे। जबकि आरएनए में जो शर्करा होगी वो राइबोज शर्करा होगी, जिसका formula C five H ten O five था, यानी सेकंड नंबर के कार्बन पर अभी भी OH ग्रुप क्या होगा, प्रेजेंट होगा। और अगर हम देखें तो एक न्यूक्लियोटाइड की संरचना में क्या होता था कि पहली बात तो ये पांच कार्बन वाली एक विषम चक्रीय संरचना होती है, किसकी, शर्करा की। तो पहला घटक हमने देखा था कि इसमें क्या होती है, शर्करा होती है, ठीक है, पांच कार्बन वाली लेकिन विषम चक्रीय। और इस शर्करा के ऊपर कौन जुड़े हुए होते हैं, इस शर्करा के ऊपर H और OH समूह जुड़े हुए होते हैं। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही, कोई दिक्कत है यहाँ तक के अंदर? H H H OH, और बहुत सी बातें मैंने आपको बताई थी। फिर हमें पता चला कि श्रृंखला के पहले नंबर के कार्बन पर, कौन से नंबर के कार्बन पर, पहले नंबर के कार्बन पर हमेशा न्यूक्लियोटाइड का दूसरा घटक यानी कि कौन जुड़ता है, नाइट्रोजन क्षार। और एक बार में कोई एक नाइट्रोजन क्षार जुड़ेगा, so it can be A, it can be G, it can be C. और क्योंकि यहाँ पर OH ग्रुप है तो ये राइबोज शर्करा, तो मैं यू लगा देती हूँ। अगर OH की जगह H होता है तो डीऑक्सीराइबोज शर्करा होती है, और यूरासिल की जगह पे कौन होता है, थाइमिन। याद कीजिए हमारे पास में पांच तरह के नाइट्रोजन बेस थे, बट किसी एक न्यूक्लिक अम्ल को सिर्फ चार ही मिलेंगे। तो आरएनए को ए जी सी यू दिया गया है और डीएनए को ए जी सी टी दिया गया है, थाइमिन दिया गया है। और हमेशा इसके पांचवें नंबर के कार्बन पर कौन आकर जुड़ता है, पांचवें नंबर के कार्बन पर आकर जुड़ता है फॉस्फेट। फिर हमने आपको ये भी बताया कि इन तीन घटकों से मिलकर आपका एक न्यूक्लियोटाइड बनकर तैयार हो गया है, जिसमें नाइट्रोजन क्षार जिस बंध से जुड़ा है इसे हमने कहा था एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। देखिए आप लोग Food Safety Officer का एग्जाम देने जा रहे हैं, जहां पर बायोकेमिस्ट्री बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसलिए हमने सबसे पहले इस टॉपिक को शुरू किया ताकि आप समझ सके कि जब आप हमारे ऑफलाइन क्लासेस में आते हैं तो आपको उन चीज़ों को किस तरीके से इलेबोरेट करके बताया जाएगा, है नहीं है। तो this is the N glycosidic bond, और यहाँ पर जो बॉन्ड है जिसको कार्बन नंबर फाइव के साथ में जुड़ रहा है, इसे हम कह सकते हैं फॉस्फो एस्टर बॉन्ड। ठीक है, तो यहाँ तक के अंदर कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आगे की तरफ हम जा, जाके देखेंगे तो अब हमें देखना है कि कैसे न्यूक्लियोटाइड जब आपस में जुड़ेंगे तो डीएनए को बनाएंगे और डीएनए और आरएनए के न्यूक्लियोसाइड कौन-कौन से हैं। तो चलिए मैं आपको कुछ पहले बेसिक बता देती हूँ। आज हम पढ़ने वाले वा-, वाले हैं न्यूक्लियो। चलिए हम कलर थोड़ा सा चेंज करते हैं एक बार के लिए ताकि आपके स्क्रीन पर बहुत ढंग से दिखाई दे। तो अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम डीएनए आरएनए के पहले न्यूक्लियोसाइड देखेंगे, फिर न्यूक्लियोटाइड देखेंगे। चलिए, चाहे डीएनए है चाहे आरएनए है, राइबोज शुगर या शुगर तो क्या होगी, सेम होगी, फॉस्फेट भी क्या होगा, सेम होगा, फॉस्फेट ग्रुप भी, लेकिन नाइट्रोजन बेसिस क्या है, अलग-अलग टाइप के, नाइट्रोजन क्षार अलग-अलग टाइप के हैं और उसके बेसिस पे आपके पास में न्यूक्लियोटाइड भी अलग-अलग होंगे। तो अगर हम कहें आर, आर एन ए के न्यूक्लियोटाइड, तो सीधी सी बात है भाई, आरएनए का न्यूक्लियोटाइड है तो पहली बात तो सॉरी न्यूक्लियोसाइड देखते हैं पहले, न्यूक्लियोटाइड नहीं देखेंगे, पहले हम क्या देखेंगे, न्यूक्लियोसाइड। तो आरएनए के न्यूक्लियोसाइड, ठीक है बच्चा। अब देखिए न्यूक्लियोसाइड किससे होता था यह भी हमें पता है, शुगर यानी कि शर्करा प्लस कोई एक नाइट्रोजन क्षार मिलकर क्या बनाता है, न्यूक्लियोसाइड। जहां पर नाइट्रोजन क्षार जो है वो शर्करा के कार्बन नंबर एक पर जुड़ेगा, मैं बार-बार कह रही हूं, और ग्लाइकोसिडिक बंध की सहायता से ही जुड़ेगा। चलिए हम बनाते हैं। मान लीजिए हमारे पास में देखिए आरएनए में कौन सी शुगर होती है, राइबोज शर्करा होती है, तो मैं एक बार के लिए लिख देती हूँ यहाँ पर राइबोज शर्करा। और मान लीजिए इसके पहले नंबर के कार्बन पर आकर जुड़ा है एडेनिन, कौन आके जुड़ा है, एडेनिन। तो अब जो न्यूक्लियोसाइड बनेगा उसका नाम होगा एडिनोसाइन, राइट। ऐसे ही वापस से आपके पास में राइबोज शर्करा है और उसकी कार्बन नंबर एक पर आकर जुड़ा है ग्वानिन, ग्वानिन। और जो ग्वानिन है इसके जुड़ने पर जो न्यूक्लियोसाइड बनेगा उसका नाम होगा ग्वानोसाइन, राइट। ऐसे ही आपके पास में एक और राइबोज शर्करा है और इसके कार्बन नंबर किस पर, एक पर आकर जुड़ता है, मान लीजिए साइटोसिन, साइटोसिन। तो इससे जो बनेगा उसका नाम क्या होगा, साइटिडीन, राइट। और ऐसे ही आपके पास में एक राइबोज शर्करा है और उसके कार्बन नंबर एक पर आकर क्या जुड़ रहा है, थायमिन। तो इससे क्या बनेगा आपके पास में, थायमिडीन, राइट। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? क्योंकि ये sorry sorry I am really sorry, ये राइबोज है तो इसके अंदर आरएनए के अंदर थायमिन नहीं होता है, वहां पर यूरासिल होता है। वेरी गुड, किसी ने पकड़ा भी होता हो तो ये हो गया आपके पास में यूरासिल। और यहाँ पर जो आपके पास में बनने वाला है तो वो बनेगा यूरिडीन। बोले बात समझ में आई कि नहीं? अब ऐसे ही डीएनए के बनेंगे, बस डीएनए के अंदर क्या फर्क होगा? अगर हम कहते हैं कि हमें किसके बनाने हैं, डीएनए के न्यूक्लियोसाइड बनाने, भाई इतनी तो इंग्लिश में हम लिख सकते हैं क्योंकि हमने यहाँ पे हिंदी में लिखा है। तो डीएनए के न्यूक्लियोसाइड के अंदर क्या होगा भाई, डीएनए के न्यूक्लियोसाइड में सीधी सी बात होगी, यहाँ पर जो शर्करा होगी वो कौन सी होगी, डीऑक्सी राइबोस। बोलो बात समझ में आ रही है? और इसमें जब एडिनिन जुड़ेगा तो यहाँ पर सिर्फ यही तो होगा, डीऑक्सी एडिनोसाइन, बस, है नहीं है। यहाँ पर अगर कौन जुड़ जाएगा, डीऑक्सी राइबोस के अंदर गुआनिन जुड़ जाएगा, तो बस सीधी सी बात है, deoxy guanosine, right, deoxy cytidine और डीऑक्सी थाइमिन होगा यहाँ पर, ठीक है। तो डीऑक्सी थाइमिडीन, राइट। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो ये आपके सामने क्या बनकर तैयार हो गए, न्यूक्लियोसाइड बनकर तैयार हो गए। और हर एक न्यूक्लिक एसिड के पास में चार तरह के क्या होंगे nucleoside, because they have four different different type of nitrogen bases. अब हम बात करते हैं किसकी, न्यूक्लियोटाइड की। चलिए तो वापस से हम फिर से शुरुआत करते हैं किससे, आरएनए के न्यूक्लियोटाइड से। तो हाँ, यहाँ पे इस बोर्ड में कुछ गड़बड़ है, ढंग से लिखता नहीं है। आरएनए के न्यूक्लियोटाइड, और सीधी सी बात है भाई न्यूक्लियोटाइड का फॉर्मूला क्या है, एक तो है शुगर, एस लिख देती हूँ शर्करा की जगह, एक है नाइट्रोजन क्षार और एक है फॉस्फेट समूह। ये तीनों मिलकर क्या बना देते हैं, एक न्यूक्लियोटाइड बना देते हैं। चलिए हम देखते हैं कैसे बनाएंगे। पहले हम सिंपल फॉर्म में लिखते हैं, तो याद कीजिए पहले आपके पास में कौन सी शर्करा है, राइबोज शर्करा, प्लस आपके पास में एडिनिन है, प्लस आपके पास में कौन है, फॉस्फेट। तो इससे जो न्यूक्लियोटाइड बनेगा एडिनिन से, वो कौन सा होगा, एडिनाइलिक एसिड। अच्छा एक बात बताइए, अभी आप लोगों ने राइबोज शर्करा और एडिनिन को मिलाकर क्या बोला है, एडिनोसाइन भी तो बोला है। तो मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ एडिनोसाइन। अगर मैं एडिनोसाइन लिख रही हूँ मतलब मैं राइबोस प्लस एडिनिन को लिख रही हूँ और इसके अंदर मैं फॉस्फेट ग्रुप को अटैच कर रही हूँ, है या नहीं है, तो भी मैं इसे क्या कह सकती हूँ, एडिनाइलिक एसिड, बोलो है नहीं। अब ऐसे ही वहां पर क्या बना था, वहां पर बना है गुआनोसाइन, गुआनोसाइन, और गुआनोसाइन प्लस फॉस्फेट को मिलाकर क्या बनेगा, ग्यूनाइलिक एसिड। फिर क्या बना था आपके पास में, आपके पास बना था साइटिडीन, तो साइटिडीन प्लस फॉस्फेट को मिलाकर क्या बनेगा, साइटिडाइलिक एसिड, है नहीं है। और ऐसे ही यूरिडीन प्लस फॉस्फेट ग्रुप को मिलाकर क्या बनेगा, यूरिडाइलिक एसिड। बस ये देखिए, ऐसे अगर आपसे पूछ लिया जाए डीएनए के न्यूक्लियोटाइड, अगेन वही सेम होगा डीएनए के न्यूक्लियोटाइड। अब मुझे नहीं लगता कि मुझे पूरा लिखने की जरूरत है, तो भाई इसके अंदर क्या आ जाएगा, सीधी सी बात है भाई, deoxy adenylic acid, deoxy guanylyc acid, deoxy cytidylic acid, और यहाँ पर हो जाएगा आपके पास में deoxy thymidylic acid. Is it clear? तो इस तरीके से बेसिकली आपके पास में क्या होता है, डीएनए और आरएनए के न्यूक्लियोटाइड बनकर तैयार होते हैं। अब हमारे पास में न्यूक्लियोटाइड है, अब हमें ये देखना है कि ये डीएनए और आरएनए को कैसे बनवाएंगे। तो देखिए ये डीएनए और आरएनए को कैसे बनवाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए। देखिए डीएनए जो वर्ड था, ठीक है, या जो न्यूक्लिक एसिड वर्ड था, ये बेसिकली किसने दिया था, न्यूक्लिक एसिड वर्ड अल्टमान ने दिया था, है नहीं है। अब हम देखने जा रहे हैं सबसे पहले डीएनए को। अगर आप डीएनए के स्ट्रक्चर को समझते हैं तो बहुत अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। डीएनए के स्ट्रक्चर को सबसे पहले दो साइंटिस्ट ने बताया था, लेकिन उन्हें क्रिस्टलोग्राफी टेक्निक से बताया था और उसे एक्सेप्ट नहीं किया गया था। उसके बाद में दो साइंटिस्ट आए जिनका नाम था Watson and Crick. Watson and Crick, इन्होंने सबसे पहले क्या किया, explain the structure of DNA. इन्होंने सबसे पहले डीएनए के स्ट्रक्चर को क्या किया था, एक्सप्लेन किया था। इन्होंने इसके बारे में कुछ चीज़ें बताई, तो हम उन सारी चीज़ों को थ्योरेटिकली भी जानेंगे और फिर डायग्रामेटिक फॉर्म के अंदर भी जानेंगे। देखिए डीएनए के अंदर एक न्यूक्लियोटाइड चार कंपोनेंट से मिलकर बना होगा, डीऑक्सीराइबोज शुगर होगी यहाँ पर, साथ के अंदर इसके कौन होगा, फॉस्फेट ग्रुप होगा और नाइट्रोजन बेस होंगे which can be adenine, guanine, cytosine and thymine. अब देखिए क्या कहना चाहता है। शायद जब मैं डीएनए को इमेजिन करती हूँ तो मेरे मेरे जहन में या मेरे दिमाग में एक ऐसी फोटो बनती है। बोलो बनती है कि नहीं बनती? चलिए मैं इसे थोड़ा सा और ढंग से बना देती हूँ। जब कभी आप डीएनए को इमेजिन करते हैं तो शायद आप कुछ ऐसी फोटो देखते हैं अपने माइंड के अंदर, है या नहीं, जिसमें इस तरीके से बीच में आप इस तरीके से बना रहे होते हैं। बोले बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब ये स्ट्रक्चर कैसे प्रेजेंट होती है, क्या होती है, यही हमें आपको बताना है। तो हमें एक बात समझ में आई, वॉटसन क्रिक ने बनाया बताया कि डीएनए जो होता है ये बेसिकली क्या होता है, डबल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर होती है। दो स्ट्रैंड्स होते हैं, बिल्कुल सही बात है, हमें दोनों स्ट्रैंड्स नजर आ रहे हैं। दोनों स्ट्रैंड्स ही जो होते हैं वो अपनी पोलैरिटी को शो करते हैं, यानी कि आप इनके छोर पता कर सकते हैं कि कौन सा छोर कौन सा है। अभी आपको आगे जाके पता भी चलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिखूं तो यहाँ पर ये वाला छोर तो कौन सा है, फाइव डैश, और ये वाला छोर कौन सा हो गया, थ्री डैश। तो यहाँ पर ये वाला छोर थ्री डैश होगा तो ये वाला छोर कैसा होगा, फाइव डैश होगा। यानी कि दोनों ही जो छोर होते हैं या दोनों ही जो क्या है फिलामेंट है, जो दो क्या है यहाँ पर रज्जु है, दो रज्जु से बनी हुई है डीएनए की एक संरचना, तो ये दोनों ही रज्जु अपने अंदर ध्रुवता बताएंगे, यानी अपनी पोलैरिटी को शो करेंगे। साथ ही साथ एक दूसरे के प्रति समानांतर भी होंगे। दिखाई भी दे रहा है, अगर एक रज्जु फाइव डैश है थ्री डैश है तो दूसरा रज्जु क्या चल रहा है, three dash to five dash चल रहा है। इन्हें डैश के या फाइव एंड या थ्री प्राइम के नाम से भी जाना जाता है। अब ये फाइव डैश आपने इस हिस्से को किस आधार पर फाइव डैश कह दिया, इसको किस आधार पर थ्री डैश कहा, या इसे किस आधार पर फाइव डैश और थ्री डैश कहा, ये भी पता चलेगा। साथ ही साथ इन्होंने हमें यह भी बताया कि डीएनए के दोनों रज्जु आपस में भी जुड़े हुए होते हैं। तो एक रज्जु में तो न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ते हैं और दो रज्जु आपस के अंदर किसके द्वारा जुड़े हुए होते हैं, हाइड्रोजन बंधों के द्वारा। तो देखिए हम चीज़ों को लिख कर देखते हैं पहले पहले। तो सबसे पहली बात हमें क्या कही जाती है, हम इस डायग्राम को मिटा देते हैं ताकि हम एक एक चीज़ को बहुत अच्छे से समझ सकें, और फिर हम एक एक चीज़ का डायग्राम बनाकर भी आप लोगों को समझाएंगे और फिर कुछ क्वेश्चन भी आपसे करवाएंगे। तो देखिए सबसे पहले हम आते हैं, तो डीएनए एक सर्पिलाकार कुंडलित संरचना है, वो भी कहां पर, प्रोकैरियोटिक सेल में, प्रो सॉरी यूकैरियोटिक सेल में। अगर ये प्रोकैरियोटिक में होगा तो ये वही हो जाएगा, वृत्ताकार हो जाएगा। तो ये कहां पर आ जाएगा, यूकैरियोटिक कोशिका में, यूकैरियोटिक कोशिका में। ठीक है बच्चा। वहीं अगर भाई देखिए आनुवांशिक पदार्थ है डीएनए तो जीवाणु के पास में भी होगा, है ना, लेकिन वहां पर कैसा होगा, वृत्ताकार होगा। तो यहाँ पे मैं लिख दे देती हूँ, तथा प्रोकैरियोटिक कोशिका में कैसा होगा, वृत्ताकार। बोलो बात समझ में आई, कोई दिक्कत है यहाँ तक के अंदर? और आगे की बात समझिए, डीएनए का एक अणु दो रज्जुओं के द्वारा क्या होता है, निर्मित होता है। तो डीएनए का एक अणु दो रज्जु द्वारा निर्मित होता है। एक अणु में कितने रज्जु होंगे? दो होंगे। अभी आपने देखे हुए थे, जो सर्पिलाकार व्यवस्थित होंगे किसमें, यूकैरियोटिक सेल्स में तो, और प्रोकैरियोटिक सेल्स में वृत्ताकार व्यवस्थित होंगे। अब देखिए, अब हम एक एक रज्जु की बात करते हैं। तो एक रज्जु बहुलक संरचना है। कैसी संरचना है बेटा? लंबी श्रृंखला रूपी संरचना है। बहुलक भी मत बोलिए, लंबी श्रृंखला रूपी संरचना है। अब याद कीजिए, श्रृंखला का मतलब चेन है, तो मैंने बताया था भाई चेन जो होती है वो किसी चीज के बार बार, फॉर एग्जाम्पल मोतियों की माला श्रृंखला हो गई, तो उसकी एक लाख इकाई कौन हो गई? मोती। जब वो मोती आपस में जुड़ता चला जा रहा है तो पूरी चेन या क्या बनी है, श्रृंखला बनी है। ऐसा ही यहाँ पर है, डीएनए आपका क्या है, रज-, एक, एक रज्जु जो है डीएनए का वो एक श्रृंखला है, और वो श्रृंखला किससे बनती है? न्यूक्लियोटाइडों के आपस में जुड़ने से बनी है। किसके आपस में जुड़ी है? जुड़, याद कीजिए भाई, आपके डीएनए का एक लख कौन होता है? न्यूक्लियोटाइड होता है। तो एक रज्जु लंबी श्रृंखला रूपी संरचना है जो न्यूक्लियोटाइड के, न्यूक्लियोटाइडों के आपस में फास्फो डाई एस्टर बंध के जुड़ने से बनती है। तो ये कैसे काम कर रहा है? यहाँ पर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड एक रीढ़ की हड्डी के समान काम करेगा, रीढ़ की हड्डी के समान। अब इस चीज को सुनिएगा, मैं क्या कहना चाहती हूँ। ये एक रज्जु है, तो एक रज्जु न्यूक्लियोटाइड के आपस में जुड़ने से बना है, तो ये न्यूक्लियोटाइड आपस में किसकी सहायता से जुड़े होंगे? ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड की सहायता से जुड़े होंगे। अब आपको पता चलेगा फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड कैसे बनता है, और इसलिए आपको सोचना आप सीधे क्यों खड़े, क्योंकि आपके पीछे बैकबोन है, रीढ़ की हड्डी है जो आपको सीधा खड़ा करके रखती है। ऐसे ही इस रज्जु को इस तरीके से बनाकर कौन रख रही है, इन न्यूक्लियोटाइड को आपस में कौन जोड़ रहा है? फॉस्फोडाइस्टर नाम का एक बंध जोड़ रहा है, जिसे आप एक रज्जु की रीढ़ की हड्डी भी कह सकते हैं। ऐसी इस रज्जु में भी होगी जिसकी ध्रुवता पांच डैश से थ्री डैश की तरफ है, और दूसरे रज्जु में भी होगी जिसकी three dash to five dash होगा। चलिए इसको भी हम देखेंगे अभी, आगे देखते हैं। डीएनए का प्रत्येक रज्जु ध्रुवता दर्शाता है तथा दोनों रज्जु आपस में प्रति आपस में प्रति समानांतर व्यवस्थित होते हैं। ठीक है, दूसरा दर्शाएंगे और आपस में दूसरे प्रति समानांतर व्यवस्थित होंगे। अब सुनिएगा आगे तरफ, नेक्स्ट क्या होता है, डीएनए के दोनों रज्जु आपस में हाइड्रोजन बंध द्वारा जुड़ते हैं। तो सीधी सी बात है, जो आप ये डायग्राम देखते हो ना इस तरीके का, तो ये दो रज्जु हो गए और ये दो रज्जु आपस में, भाई इनको, इनके अंदर एक श्रृंखला के अंदर तो फास्फोडाइस्टर बैंड था जो न्यूक्लियोटाइड को जोड़ा हुआ है, इस वाले में भी जोड़ रखा है, मान लीजिए ये है, इसमें भी जोड़ रखा है, लेकिन आपस में भी तो ये दोनों रज्जु आपस में जुड़ते हैं, तो आपस में जोड़ने के लिए इनके बीच में कौन होता है, आपस में जोड़ने के लिए ऐसे इनके अंदर हाइड्रोजन बंध होता है। अभी मैं इसके फोटो आपको पूरी बना के दिखाऊंगी। जो यह हाइड्रोजन बंध नाइट्रोजन क्षारों के बीच में बनता है। अब नाइट्रोजन क्षारों के बीच में कैसे बनेगा ये भी हम लोग देखेंगे, है या नहीं है। आगे देखिए, डीएनए के जो दोनों रज्जु होते हैं वो रज्जु जो होते हैं वो एक दूसरे के अर्ध संरक्षी होते हैं। अर्ध संरक्षी का मतलब ये आपको पता चलेगा कि आपके यहाँ पर अगर आपको एक नाइट्रोजन, एक रज्जु में नाइट्रोजन क्षारों का क्रम पता है, दूसरे का ही पता चल जाएगा। वो मैं आपको बताने वाली हूँ, आप टेंशन मत ले। तो चारगाफ करके एक वैज्ञानिक थे, चारगाफ के अनुसार डीएनए में प्यूरिन व पायरिमिडीन का अनुपात अनुपात सदैव वन रेशियो वन होता है, पहली बात, तथा दोनों रज्जु एक दूसरे के संपूरक होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। यानी कि अगर एक रज्जु पर आपको क्या है पता है तो दूसरे पता चल जाएगा। देखिए कैसे, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये एक डीएनए है, ठीक है, रज्जु है डीएनए का, और यहाँ पर एडिनिन जुड़ा हुआ है, यहाँ पर थाइमिन जुड़ा हुआ है, यहाँ ग्वानिन है या साइटोसिन है। पिक्चर अभी और आपको अच्छे समझ में आएगी, टेंशन बिल्कुल मत लेना। तो चारगाफ ने क्या कहा कि डीएनए के दोनों स्ट्रैंड में प्यूरिन और पायरिमिडिन का रेशियो हमेशा एक रेशियो एक ही रहेगा। क्यों? क्योंकि जो प्यूरिन होगा, जो प्यूरिन है वो क्या करता है, पायरिमिडिन के साथ, पायरिमिडिन के साथ हाइड्रोजन बंध बनाता है, <coughs> लेकिन एक स्पेसिफिक मैनर में। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास में प्यूरिन क्या है, एडिनिन है, भाई आपके पास में दो तरह के प्यूरिन थे, याद कीजिए, एडिनिन और गुआनिन, और पायरिमिडिन आपके पास तीन तरीके थे, साइटोसिन, थाइमिन और यूरासिल। लेकिन डीएनए के अंदर थाइमिन होता है, ठीक है। तो अगर एक तरफ एडिनिन आ रहा है तो दूसरी तरफ हमेशा प्यूरिन पायरिमिडिन थाइमिन ही आएगा, और ये दोनों डबल हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ेंगे, है या नहीं है? पिक्चर में भी सब समझ में आएगा, टेंशन मत लीजिएगा। और एक तरफ अगर प्यूरिन ग्वानिन आ रहा है, जो कि नेक्स्ट प्यूरिन होता है, तो इसके कंपैरिजन में हमेशा दूसरी तरफ साइटोसिन ही आएगा, और ये हमेशा ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ेगा, है या नहीं? तो आप खुद देखिए यहाँ पर कितने प्यूरिन हो गए। यहाँ पर अगर हम चार, अकॉर्डिंग टू हम चारगाफ देखें तो चारगाफ का कहने का मतलब ये था कि अगर आप कहते हैं A plus T upon G plus C, तो ये हमेशा निकल कर क्या आएगा, एक। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर एडिनिन भी कितना है, एक है, और थाइमिन भी कितना है, एक है, एक प्यूरिन है, ग्वानिन भी एक है और साइटोसिन भी एक है। मैं आगे आपको इनको काउंट भी करवाऊंगी। और ये रेशियो हमेशा क्या निकल कर आएगा, वन। ये रेशियो हमेशा क्या निकल कर आएगा, वन निकल कर आएगा, ठीक है। बोलो बात समझ में आई? सॉरी, इसे ऐसे नहीं करेंगे, ये तो मैंने बेस रेशियो लिख दिया, इसे ऐसे लिखेंगे A G T C and that ratio will be always one. जितने प्यूरिन होंगे उतने ही क्या होंगे, पायरिमिडिन होंगे। तो फॉर एग्जाम्पल देखिए, हमने लिखा कि सॉरी हम लोगों ने लिखा कि चारगाफ के अनुसार डीएनए प्यूरिन पायरिमिडिन का अनुपात सदैव एक रेशियो एक होगा और दोनों रज्जु एक दूसरे के संपूरक होंगे। संपूरक का मतलब समझिए हम क्या कहना चाह रहे हैं। अगर आपको एक रज्जु के ऊपर नाइट्रोजन क्षारों का क्रम पता है तो दूसरे रज्जु पे देखिए आप खुद बना देंगे। देखिए ए के अपोजिट हमेशा क्या आएगा, एडिनिन के अपोजिट थाइमिन आएगा, ग्वानिन के अपोजिट हमेशा साइटोसिन आएगा। तो अगर इधर एडिनिन है तो इधर कौन होगा, थाइमिन, इधर थाइमिन है तो इधर कौन होगा, एडिनिन, इधर ग्वानिन है तो कौन होगा, साइटोसिन, और इधर साइटोसिन है तो कौन होगा, ग्वानिन। और इनके बीच में क्या बने रहेंगे, देखिए ए टी के बीच में डबल बॉन्ड और जी और सी के बीच में ट्रिपल बॉन्ड, इस तरीके से होगा। तो अगर आपको डीएनए के एक रज्जु का क्रम पता है तो आप दूसरे रज्जु का क्रम अपने आप बता देंगे। सिर्फ ए के सामने टी आएगा, टी के सामने ए आएगा, जी के सामने सी आएगा और सी के सामने कौन आएगा, जी आएगा। Guanine cytosine triple hydrogen bond से एक दूसरे से जुड़ेंगे और एडिनिन और थाइमिन डबल हाइड्रोजन बॉन्ड से एक दूसरे के सामने जुड़ेंगे। चलिए अब हमने जितनी भी लाइनें यहाँ पर लिखी है कि डीएनए कैसा होता है, सर्पिलाकार होता है, डीएनए के अणु में दो रज्जु होते हैं, एक रज्जु जो है वो एक रज्जु लंबी श्रृंखला रूपी संरचना है जिसमें फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनकर उसकी बैकबोन को बनाएंगे, रज्जु ध्रुवता दर्शाएंगे, इन सब चीज़ों को हम समझते हैं। देखिए किस प्रकार से, आइए चलिए हम डीएनए का एक रज्जु बनाते हैं। हाँ भाई, डीएनए का एक रज्जु एक श्रृंखला है। श्रृंखला क्या होती है, बहुलक होती है। और डीएनए किसका बहुलक है, न्यूक्लियोटाइड का। तो चलिए हम पहला न्यूक्लियोटाइड लेते हैं। देखिए किस प्रकार से, ये देखिए ये मेरे पास में क्या है, शर्करा बन रही है, ठीक है। इसको थोड़ा सा मुझे, ये मैं शुगर है, ये उसका कार्बन नंबर एक, ये कार्बन नंबर दो, ये कार्बन नंबर तीन, ये कार्बन नंबर चार और ये कार्बन नंबर पाँच, ठीक है। चलिए पहले हम एक न्यूक्लियोटाइड बना लेते हैं। मान लीजिए इसके कार्बन नंबर एक पर एन ग्लाइकोसिडिक बंध के द्वारा एडेनिन जुड़ा हुआ है और पांचवें नंबर के कार्बन पर तो हम सबको ही पता है कि हमेशा और हमेशा कौन सा समूह जुड़ेगा, फास्फेट समूह। बोलो बात समझ में आई। अब देखिए याद कीजिए जब आपके पास में डीऑक्सीराइबोज शर्करा हुआ करती थी तो उसकी संरचना थोड़ी ऐसी थी, याद कीजिए कार्बन नंबर एक, कार्बन नंबर दो, कार्बन नंबर तीन, कार्बन नंबर चार और ये कार्बन नंबर पाँच था, था या नहीं था। इसके ऊपर आपके पास में कौन कौन से समूह थे, इसके पास में आपके पास में एच और ओ एस समूह हुआ करता था। ये डीऑक्सीराइबोज शर्करा थी। कौन सी शर्करा थी, डीऑक्सीराइबोज। तो दूसरे नंबर के कार्बन पर ऑक्सीजन नहीं थी तो यहाँ पर भी एच और एच था। फिर तीसरे नंबर के कार्बन पर यहाँ पर ओ एच और एच था, ये एच और यहाँ पर एच, एच और ओ एच था, याद कीजिए। तो याद कीजिए आपके डीएनए के पास में इस हिसाब से, डीएनए के एक न्यूक्लियोटाइड के पास में इस हिसाब से एक, दो और तीन क्रियात्मक समूह थे, है नहीं, जो क्रिया करना चाहते थे। याद कीजिए पहले कार्बन का क्रियात्मक समूह तो नाइट्रोजन क्षार के साथ में क्रिया कर गया, एन ग्लाइकोसिडिक बंध के द्वारा नाइट्रोजन क्षार को जुड़वा दिया, इसे न्यूक्लियोसाइड बन गया। फिर इसी का, इसी के पांचवें नंबर के कार्बन पर तीसरे नंबर पांचवें नंबर कार्बन जो क्रियात्मक समूह है वो फास्फेट से क्या कर गया, रिएक्शन कर गया, फास्फेट समूह से अपनी बंध बना गया, फॉस्फेट एस्टर बंध के द्वारा जुड़ गया। अब दूसरे नंबर के कार्बन पर तो कोई ओएच समूह नहीं है, लेकिन तीसरे नंबर के कार्बन पर ओएच समूह है और वो कहता है कि भाई मैंने क्या बिगाड़ा है, मैं भी तो एक क्रियात्मक समूह, तो मुझे भी तो रिएक्शन के लिए कुछ मिलना चाहिए। तो देखिए अब उसकी बारी भी आ गई है। अब देखिए हम इमेजिन करते हैं, वापस से पूरा नहीं बनाएंगे, यहाँ पर कौन सा समूह होगा, यहाँ पर ओएच समूह होगा। चलिए दूसरा न्यूक्लियोटाइड आया, रैंडमली आया, और दूसरा न्यूक्लियोटाइड जो इस बार आया है ये रहा ऑक्सीजन, कार्बन नंबर एक, कार्बन नंबर दो, कार्बन नंबर तीन, कार्बन नंबर चार और कार्बन नंबर पाँच। और इस कार्बन नंबर एक पर नाइट्रो ग्लाइकोसिडिक बंध के द्वारा जुड़ गया, मान लीजिए ग्वानिन, है या नहीं है। और इसके कार्बन नंबर पाँच पर याद कीजिए हमेशा और हमेशा कौन जुड़ेगा, फास्फेट समूह, और कौन से बंध से, फॉस्फोएस्टर बंध से, है नहीं है। अब ये दोनों न्यूक्लियोटाइड जिसके अंदर आपके पास में ये वाला न्यूक्लियोटाइड है न्यूक्लियोटाइड नंबर एक और न्यूक्लियोटाइड नंबर दो, अगर इन्हें डीएनए की एक श्रृंखला बनाने तो इन्हें भी आपस में जुड़ना पड़ेगा। तो ये फास्फेट समूह तो याद कीजिए क्रियात्मक है, तो ये क्या करेगा, अभी अपनी वैलेंसी, एक और वैलेंसी को पूरी करने के लिए इस ऊपर वाले न्यूक्लियोटाइड के तीसरे कार्बन पर जो OH समूह उपस्थित है ना उसके साथ में बंध बना लेगा। तो यानी कि आप देख सकते हैं फॉस्फेट समूह जो है ना वो एक तरफ तो किसके द्वारा जुड़ रहा है, एक तरफ तो वो जुड़ रहा है, देखिए कैसे, क्योंकि मैं बंध बना देती हूँ पहले, है ना। तो ये देखिए ये इसके साथ में भी क्या बना जाएगा, ये इसके साथ में भी बॉन्ड बना जाएगा। तो ऊपर वाली शुगर का थर्ड कार्बन और नीचे वाली शुगर का फिफ्थ कार्बन आपस में फॉस्फेट ग्रुप से जुड़ते हैं, जिसे हम क्या कह देते हैं, फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड बोल देते हैं। डाइएस्टर क्यों? देखिए एक न्यूक्लियोटाइड में फॉस्फेट समूह एस्टर बॉन्ड द्वारा ही जुड़ता है। श्रृंखला के अंदर पहले न्यूक्लियोटाइड को छोड़कर इसके बाद जितने भी न्यूक्लियोटाइड होंगे वो आपस में ऊपर वाले न्यूक्लियोटाइड के तीसरे कार्बन से और नीचे वाले न्यूक्लियोटाइड के पांचवें कार्बन से जुड़े होंगे। तो यहाँ पर फॉस्फोडाइएस्टर पहला और यहाँ पर फॉस्फोएस्टर दूसरा बॉन्ड बना है, तो इसे मिलाकर आप कौन सा बॉन्ड कह देंगे, इसे आप कह देंगे फास्फो डाई एस्टर बंध। बोले बात समझ में आई? चलिए इसके बाद के अंदर नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास में है कार्बन नंबर एक, कार्बन नंबर दो, कार्बन नंबर तीन, कार्बन नंबर चार और कार्बन नंबर पाँच। कार्बन नंबर एक पर कौन सा जुड़ा हुआ है, साइटोसिन, और कार्बन नंबर पाँच पर जुड़ा हुआ है फॉस्फेट समूह, जो इसके साथ में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से जुड़ गया। देखिए बैकबोन बनती चली जा रही है रीढ़ की हड्डी की तरह, और न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ते चले जा रहे हैं। चलिए हम एक और ले लेते हैं। हमारे पास में एक और न्यूक्लियोटाइड आया और ये न्यूक्लियोटाइड जो है इसका कार्बन एक, कार्बन दो, कार्बन तीन, कार्बन चार और इसका भी कार्बन पाँच, और इसके पहले नंबर के कार्बन पर जुड़ा हुआ है कौन, थाइमिन, और इसके पांचवें नंबर के कार्बन पर कौन जुड़ा हुआ है, फास्फेट। अब देखिए इसके साथ में क्या होगा कि जो भी श्रृंखला में चाहे हजार न्यूक्लियोटाइड जुड़े हो, चाहे सौ जुड़े हुए हो, चाहे बीस जुड़े हुए हो, जितने भी जुड़े हुए हो, मुझे इतना तो पता है कि इसके पहले न्यूक्लियोटाइड के फास्फेट समूह को कोई नहीं मिलेगा फॉस्फोएस्टर बंध बनाने के लिए, उसके ऊपर कोई नहीं है, है नहीं है। तो यह पे यहाँ पे मेरा फास्फेट एक साइड पर, एक छोर पर मेरा फास्फेट समूह क्या रहेगा, फ्री रहेगा, और इस वाले छोर पर जो मेरा OH समूह है, इस OH समूह को कोई भी नहीं मिलेगा क्या करने के लिए, फॉस्फोडाइस्टर बंध बनाने के लिए। तो ये वाला छोर भी मेरा क्या रहेगा, इस वाले छोर पर OH समूह मेरा क्या रहेगा, फ्री रहेगा। और उसके आधार पर ही हमने कह दिया कि हमारा जो डीएनए है वो ध्रुवता दर्शा रहा है, है नहीं है। डीएनए के अंदर जिस और जिस और फास्फेट समूह मुक्त रहे उसे तो हम कह देंगे फाइव डैश सिरा, और जिस और ओ एच समूह क्या रहेगा, मुक्त रह देगा, उसे हम कह देंगे थ्री डैश सिरा। और एक बात और जान सकते हैं, जिधर ऑक्सीजन का मुंह है, जिधर ऑक्सीजन है, है ना, पिरामिड का जिस तरफ मुंह जा रहा है शुगर का ऑक्सीजन, उस तरफ फाइव डैश सिरा है, दूसरी तरफ क्या है, ओ एच सिरा है। आप ऐसे भी कर सकते हो। तो P for phosphate, P for पांच, ठीक है, थ्री नंबर के कार्बन पर ओ एच और थ्री डैश ही है वो। बोलो कोई दिक्कत यहाँ तक के अंदर। अब आगे चलते हैं। अब हम लोगों ने देखिए, मैंने कहा था मैं एक एक लाइन को कर, क्लियर करती चली जाऊंगी। तो मैंने कहा था डीएनए के अंदर क्या होता है, दो रज्जु होते हैं, और प्रत्येक रज्जु कैसा होता है, न्यूक्लियोटाइड का क्या होता है, बहुलक होता है, जिसमें न्यूक्लियोटाइड आपस में फास्फोडाइएस्टर बंध के द्वारा जुड़ते हैं। तो ये फास्फोडाइएस्टर बंध कैसे काम कर रहा है, रीढ़ की हड्डी के समान कर रहा है। अब देखिए दूसरा बनाते हैं। फिर मैंने लिखा कि जो डीएनए के दोनों रज्जु होते हैं ये आपस के अंदर बेसिकली क्या होते हैं, एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और प्रति समानांतर होते हैं। तो प्रति समानांतर का मतलब कि अगर एक सिरा five dash to three dash है तो दूसरा सिरा जो होगा वो क्या होगा, three dash to five dash होगा। इस तरीके से चलता है। तो देखिए हम दूसरा बनाते हैं। हाँ, फिर चारगाफ ने कहा था कि हर एक स्ट्रैंड दूसरे के अर्धसंरक्षी होता है। तो आप खुद बताइए, अगर इस स्ट्रैंड के ऊपर इधर ए आ रहा है तो इसके सामने कौन आएगा, थाइमिन। इधर गुआनिन, इधर कौन सा न्यूक्लियोटाइड आएगा, साइटोसिन वाला। इधर साइटोसिन, इसके सामने कौन आएगा, गुआनिन वाला। इधर थाइमिन, तो इसके सामने कौन आएगा, एडिनिन वाला। तो देखिए किस तरीके से करने वाले हैं हम लोग इसको। कार्बन एक, कार्बन दो, कार्बन तीन, कार्बन चार, और ये है इसका पांचवें नंबर का कार्बन। पांचवें नंबर के कार्बन पर कौन जुड़ेगा, फास्फेट समूह। और क्योंकि इधर थाइमिन था तो इधर कौन सा वाला न्यूक्लियोटाइड आएगा, एडिनिन वाला। और इन दोनों के बीच में कौन सा बॉन्ड बन जाएगा, डबल हाइड्रोजन बॉन्ड। याद कीजिए एडिनिन और थाइमिन डबल हाइड्रोजन। अब यहाँ पे कौन है, साइटोसिन। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर कौन से न्यूक्लियोटाइड को आना पड़ेगा, यहाँ पर आना पड़ेगा गुआनिन वाले को, है या नहीं है। अब गुआनिन वाले के अंदर आप देखिए, गुआनिन वाले के अंदर क्या होगा, ठीक है, गुआनिन वाले में कार्बन नंबर एक, कार्बन नंबर दो, कार्बन नंबर तीन, कार्बन नंबर चार और कार्बन नंबर पाँच। और इस पे जो फॉस्फेट समूह है, बोलो बात समझ में आ रही है, तो ये एक हो गया, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये चौथा हो गया और ये पांचवा फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना के चला गया। चलिए अब इधर क्या है, अगर इधर गुआनिन है तो इधर ट्रिपल बॉन्ड से कौन जुड़ेगा, साइटोसिन जुड़ेगा। साइटोसिन किससे जुड़ा हुआ होगा, कार्बन नंबर एक से जुड़ा हुआ होगा। तो कार्बन नंबर एक, कार्बन नंबर दो, कार्बन नंबर तीन, कार्बन नंबर चार, कार्बन नंबर पाँच, और ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। अगर इधर एडिनिन है तो इसके सामने कौन आएगा, डबल बॉन्ड के साथ में थाइमिन, थाइमिन के साथ में कार्बन नंबर एक, कार्बन नंबर दो, कार्बन नंबर तीन, कार्बन नंबर चार, कार्बन नंबर पाँच, और ये लीजिए, और इस वाले तीसरे कार्बन का OH समूह क्या होगा, मुक्त, क्योंकि उसे कोई फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनाने के लिए नहीं मिलेगा। तो सीधी सी बात है, अगर हम देखें तो इसका ये वाला सिरा तो कौन सा है, फाइव डैश, और ये वाला सिरा कौन सा है, थ्री डैश। अब देखिए मेरी कही हर बात हो रही है, डीएनए के एक स्ट्रैंड में दो रज्जु होते हैं, दो रज्जु हो गए, एक रज्जु न्यूक्लियोटाइड्स के आपस में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के जुड़ने से बनता है, तो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड यहाँ पर बैकबोन की तरह काम कर रहा होता है। दोनों रज्जु एक दूसरे के प्रति समानांतर होते हैं। अगर एक का ध्रुव फाइव डैश टू थ्री डैश है तो दूसरे का थ्री डैश टू फाइव डैश होगा। चलिए, दोनों स्ट्रैंड आपस में कौन से बंध के द्वारा, ये कौन सा बंध बन रहा है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है, जो किसके बीच में बनता है, नाइट्रोजन क्षारों के बीच में बनता है, और एक स्पेसिफिक रूप से बनता है। एक तरफ अगर प्यूरिन है तो दूसरी तरफ हमेशा पायरिमिडिन ही आएगा, और अगर वो प्यूरिन एडेनिन है तो उसके अपोजिट हमेशा पायरिमिडिन थाइमिन ही आएगा, जो डबल हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा जुड़ेंगे। और अगर वो प्यूरिन ग्वानिन है तो उसके सामने जो हमेशा पायरिमिडिन आने वाला है वो साइटोसिन ही आएगा, जो ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा जुड़ेंगे। और इस तरीके से आपके सामने पूरा डीएनए बनकर क्या हो जाता है, तैयार। तो ये है एग्जैक्ट स्ट्रक्चर आपके सामने किसकी, डीएनए की, जहां पर प्यूरिन और पायरिमिडिन रेशियो हमेशा वन रेशियो वन रहेगा। चलिए हम गिन भी लेते हैं, चार ग्राफ की बात को भी हम देख लेते हैं। एक तरफ हम देखते हैं प्यूरिन और एक तरफ लिख देते हैं हम लोग पायरिमिडिन। चलिए, एडिनिन और ग्वानिन प्यूरिन है और साइटोसिन और थाइमिन पायरिमिडिन है। चलिए गिनते हैं, एक प्यूरिन, दूसरा प्यूरिन, तीसरा प्यूरिन और चौथा प्यूरिन। तो चार तो हमारे पास में कौन आए हैं, प्यूरिन। फिर एक पायरिमिडिन, दूसरा पायरिमिडिन, तीसरा पायरिमिडिन, चौथा, और चार ही हमारे पास में कौन आए, पायरिमिडिन। तो इनको काटेंगे तो क्या निकल कर आएगा, वन रेशियो वन। कोई दिक्कत है? हमने ये भी कहा था कि डीएनए का प्रत्येक जो स्ट्रैंड होता है वो एक दूसरे के संपूरक होते हैं। सही बात है। देखिए, हमें एक नाइट्रोजन क्षार के एक स्ट्रैंड के नाइट्रोजन क्षारों का क्रम पता था, तो दूसरे स्ट्रैंड के नाइट्रोजन क्षारों के क्रम को हमने क्या कर दिया, अपने आप ही बना दिया। बोलो यहाँ तक के अंदर कोई दिक्कत है? I hope यहाँ तक के अंदर किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखिए यहाँ पर से आपके पास में क्वेश्चन आता है, फिर हम और आगे बढ़ेंगे जहाँ पे हम डीएनए की डायमेंशंस को भी देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपसे कोई कह दे पहला कि डीएनए के एक सैंपल में 20% एडिनिन है, क्या है, एडिनिन, तो ग्वानिन की संख्या पता करें। चलिए देखते हैं, और हमें कुछ भी नहीं दिया, तो सीधी सी बात है जब कुछ नहीं दिया तो हम समझेंगे मात्रा हमारे पास सौ है, है या नहीं है। अब एडेनिन की संख्या निकालते हैं पहले, जिसकी हमें क्या पता है, परसेंटेज पता है। तो एडेनिन की संख्या कितनी निकल कर आएगी भाई, सौ गुणा बीस बटे सौ, यानी कि डीएनए के इस अणु में बीस जो अणु है, ठीक है, वो कौन है आपके पास में, एडेनिन। अब आपका डीएनए क्या कहता है भाई, जितने प्यूरिन उतने पायरिमिडिन, और एडेनिन के सामने कौन आता है, थायमिन। तो आपके यहाँ पर एडेनिन और थायमिन का नंबर क्या होगा, बराबर होगा। तो अगर एडेनिन बीस है तो थायमिन की संख्या कितनी निकल आएगी आपके पास में, बीस। तो आपके पास में कुल डीएनए कितना है, कुल डीएनए है आपके पास में हंड्रेड, जिसमें से आप क्या माइनस करने वाले हैं, ए प्लस टी। तो सौ में से माइनस बीस प्लस बीस, तो सौ में से माइनस चालीस, तो शेष कितने रह जाएगा, शेष रह गया आपके पास में साठ, है नहीं। अब क्योंकि आप लोग जानते हैं कि ग्वानिन और साइटोसिन की संख्या चारगाफ्स के हिसाब से क्या होती है, बराबर। तो देखिए अगर हमें जी प्लस सी निकालना है तो हम क्या करेंगे, शेष जो डीएनए है उसको दो भागों में बांट देंगे, यानी कि साठ बटे क्या कर देंगे दो, तो तीस। तो इसके अंदर ग्वानिन भी कितना होगा थर्टी और साइटोसिन भी कितना होगा थर्टी। तो जोड़ लीजिए तीस और तीस साठ प्लस बीस अस्सी प्लस बीस कौन से हो जाएंगे, एडिनिन वाले सौ। तो इस तरीके से आपके पास में कितने निकल कर आ गए, सौ टोटल अणु आपके पास में निकल कर आ गए। अच्छा, वो ये भी कह सकता है, एक और क्वेश्चन हम देख लेते हैं, डीएनए के एक अणु में कुल नाइट्रोजन क्षार जोड़े एक सौ बीस है, जिसमें ग्वानिन की संख्या मान लीजिए चालीस है, तो एडिनिन की संख्या बताएं या निकालें। अब देखिए आप सब ज़्यादा क्वेश्चन क्या करने वाले, देखिए मैं बताती हूँ आप क्या करोगे। अच्छा, यहाँ पे डीएनए कुल मात्रा दे दी, वहाँ पे सौ सौ माने के था, तो कुल मात्रा तो कितनी है डीएनए की, एक सौ बीस है, न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। अब गुआनिन कितने हैं, 40 है, तो जितने गुआनिन होंगे उतने साइटोसिन होंगे, तो गुआनिन भी 40 हो जाएंगे, साइटोसिन भी कितने हो जाएंगे, 40 हो जाएंगे। तो जी प्लस सी निकाल कर हम 80 कर देंगे और 120 में से 80 घटा देंगे तो 40 बच जाएंगे, इसमें 20 एडिनिन और 20 थाइमिन। तो मैडम आंसर जो है वो कितना है, 20 है। तो आपका ये आंसर बिल्कुल और बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है ये देखिएगा, सुनिएगा क्यों गलत है। ये गलत है, आपकी अप्रोच बिल्कुल गलत है, क्योंकि हमें क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना है और यहाँ पर हम एक शब्द जोड़े की जगह हम युग्म में भी तो लिख सकते हैं, युग्म लिख देते हैं। अब शायद बहुत बच्चों को समझ में आ गया होगा। देखिए इसमें नाइट्रोजन क्षार युग्म बोला गया है। भाई आपके पास में भाई अगर मैं कहूँ 4 जोड़ी जूते हैं तो आपके पास टोटल जू, जू, जूते कितने हैं, 8 है ना। बस कुछ ऐसा ही यहाँ पे नाइट्रोजन क्षार युग्म में 120 है, तो नाइट्रोजन क्षार कितने 20, और वो 20 नाइट्रोजन क्षार प्रत्येक नाइट्रो सॉरी 120, तो 120 नाइट्रोजन क्षार 120 शर्करा पर जाकर जुड़े होंगे, है या नहीं है? तो उन्होंने 120 न्यूक्लियोटाइड बनाए होंगे। तो इस टोटल डीएनए के अंदर आपके पास में 120 न्यूक्लियोटाइड है, तो ठीक है, तो कुल सॉरी 120 नहीं 240 न्यूक्लियोटाइड है, क्योंकि ये तो 120 युग्म है ना, तो युग्म से खोलोगे तो कितने हो गए आपके पास में टोटल 240 नाइट्रोजन क्षार हो गए, जो कि 240 शर्कराओं से जाकर जुड़ेंगे, तो 240 न्यूक्लियोटाइड बनाएंगे। तो आपके पास में कुल न्यूक्लियोटाइड कितने आएंगे भाई, 120 गुणा 2, तो कितने आ जाएंगे आपके पास में 240। या मैं नाइट्रोजन क्षार निकाल लें, ये देखिए हमको नाइट्रोजन क्षार युग्म दे रखे थे, तो इससे नाइट्रोजन क्षार कितने निकल कर आए हैं 240, तो 240 होंगे तो न्यूक्लियोटाइड भी कितने हो जाएंगे 240। तो मैं यहाँ पे टोटल ये भी तो लिख सकती हूँ कि कुल न्यूक्लियोटाइड मेरे पास में कितने हैं 240। बोलो अब इस 240 में से कुछ न्यूक्लियोटाइड ऐसे हैं, यानी कि 40 न्यूक्लियोटाइड ऐसे हैं जिनमें ग्वानिन जो है वो नाइट्रोजन क्षार है, ठीक है। तो भाई ग्वानिन की संख्या कितनी है 40, तो क्योंकि हम जानते हैं ग्वानिन और साइटोसिन क्या होंगे बराबर, तो अगर आपके पास में ग्वानिन 40 है तो आपके पास में साइटोसिन भी कितना होगा 40। बोलो बात समझ में आई। जहां पर अगर आप कह सकते हैं कि G plus C बराबर कितना हो जाएगा 80, कोई दिक्कत है? तो G plus C यहाँ पर कितना है 80 है। अब इसमें से एडिनिन और थाइमिन निकालते हैं तो शेष कितना बचाएगा, शेष जो बचेगा वो होगा 240 में से हमें 80 घटाने हैं, तो भाई कितने आ जाएंगे 160 निकल कर आ जाएंगे। बोलो बात समझ में। अब ये 160 क्या है आपके पास में, ए प्लस टी निकल कर आया है जो शेष बचा है, तो ए की मात्रा कितनी होगी और टी कितना होगा, भाई हम क्या कर देंगे 160 में डिवाइडेड बाय टू कर देंगे, तो दो अट्ठे सोलह, अस्सी तो आपके पास में ये होंगे कौन, एडिनिन, और 80 ही आपके पास में कौन होंगे, थायमिन। तो जल्दबाजी में क्वेश्चन नहीं करें, कहने का मतलब ये क्वेश्चन को थोड़ा ढंग से पढ़े कि वो नाइट्रोजन क्षार कह रहा है या नाइट्रोजन क्षार युग्म कह रहा है। अगर वो युग्म कह रहा है तो आपको नंबर को डबल करना होगा पहले एक बार ढंग से खोलकर, क्योंकि दो स्टैंड है ना, इधर का अलग इधर का अलग, ऐसे करके निकलेगा। बोलो, तो यहाँ तक का एक हमने क्वेश्चन और करवा दिया। अब हम कल कुछ नए क्वेश्चन, डीएनए की डायमेंशंस, डीएनए कैसे रेप्लिकेशन करता है वो, और फिर हम आरएनए को देखेंगे। तब तक हमारे साथ में बने रहिए। Thank you so much.